दोस्तों, मैं Dr Jibrail Washim से जनरल प्रैक्टिशनर। आज हम बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक पे बात करने वाले हैं First Aid box के बारे में। यानी Emergency में हर घर में कौन-कौन सी दवाइयाँ रखना ज़रूरी है ताकि अगर आपको डॉक्टर अवेलेबल ना हो या कुछ ऐसी इमरजेंसीज आ जाए, जैसे शायद बाहर बारिश बहुत ज़्यादा हो रही हो, या फिर आप ऐसी जगह रहते हैं देहात वगैरह में जहाँ से डॉक्टर जल्दी आपको मिलना मुश्किल है, या फिर आज के बिज़ी लाइफ में अगर आप घर पे अकेले हैं, बच्चों को Bukhar आ गया, घर पे जेंट्स नहीं है, या फिर आपके पास कुछ व्हीकल का प्रॉब्लम है, ऑटो नहीं है, या आप इतने ज़्यादा बीमार हैं कि आप दवाखाने तक जाने के लिए आपको कोई व्हीकल नहीं मिल रहा है या पैदल आप नहीं जा सकते, तो ऐसे वक्त में आपके पास में कौन-कौन सी Emergency medicine घर पे होना चाहिए, उसके बारे में आज हम बात करेंगे। क्योंकि आज का दौर ऐसा हो गया कि जितना किराना उतना ही दवाखाना। इसके बहुत सारे रीज़न हैं, इस पे आज हम बात नहीं करेंगे, लेकिन आज हर घर में कुछ Emergency medicine रखना ज़रूरी हो गया है, तो उसी दवाइयों के बारे में आज हम बात करेंगे। दोस्तों, फ़र्स्ट एड के बारे में वीडियो शुरू करने से पहले मैं चाहूँगा कि वीडियो के नीचे आपको एक जगह सब्सक्राइब लिखा हुआ दिख रहा होगा, आप उसे दबाकर जो है मेरे इस चैनल Dr Jibrail Washim को सब्सक्राइब कीजिए, ताकि मुझे भी कॉन्फिडेंस मेरा बढ़ता रहे मेरा, और हमारे जो वीडियोस जो हम अपलोड करेंगे वो आप तक जल्द से जल्द पहुंच सके। दोस्तों, Emergency medicine की अगर बात करें, First Aid box की अगर बात करें, तो सबसे पहले जो ज़्यादातर इमरजेंसी देखने में आती है वो होती है Bukhar की। तो Bukhar के लिए आपके पास में हर घर में Bukhar की दवाई होना ज़रूरी है। Bukhar में सबसे ज़्यादा जो दी, दी जाने वाली दवा है, पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा इस्तेमाल की जाने वाली जो दवा है वो है Paracetamol. Paracetamol बहुत ही सेफ दवा है, बहुत ही मशहूर दवा है। अगर एक डॉक्टर दिन भर में से अगर सौ पेशेंट देख रहा है तो सत्तर पेशेंट को Paracetamol कम्बिनेशन देता ही देता है। तो Paracetamol बहुत सेफ दवा है, आप उसे घर पर रखिए। Paracetamol जो है वो बहुत सारे नामों से मार्केट में मिलता है, चाहे वो Calpol हो, पैसीमोल हो, डोलो हो, सुमोल हो, ये सभी अच्छी कंपनियों के Paracetamol आपको हर मेडिकल पे मिल जाएंगे। अगर आपके घर में एक साल से कम उम्र का बच्चा है तो आप Paracetamol का ड्रॉप लेकर आइए। अगर एक साल से तो तीन साल तक के अगर बच्चा है तो Paracetamol 120 mg का जो सिरप आता है वो लाइए। अगर आपके पास, अगर आपके घर पर ढाई साल से तो सात साल की उम्र का अगर बच्चा है तो आप Paracetamol ढाई सौ भी लेकर आ सकते हैं।
और Paracetamol 500 सौ की गोली आती है जो 15 साल के उम्र तक के या 20 साल की उम्र तक के आप दे सकते हैं। लेडीज़ को इस जो कमज़ोर है उनको Paracetamol 500 दीजिए। अगर हेल्दी है, बहुत ज़्यादा Bukhar है तो आप Paracetamol 650 mg की भी टैबलेट आती है, वो आप दे सकते हैं Bukhar आने पर। मेडिकल फील्ड में दूसरी इमरजेंसी एक देखा गया है Vomiting, Ulti. अक्सर बच्चों को रात बेरात कभी भी उल्टियाँ शुरू हो जाते हैं और रात में फिर आपको भी तकलीफ़ के दवाखाने, यानी आधी रात को कहाँ दवाखाने में जाना है, फिर या, या तो आपको डॉक्टर को डिस्टर्ब करना होता है या पूरी फैमिली डिस्टर्ब हो जाती है। तो ऐसे वक्त में आपको Ulti के लिए घर पे जो है टैबलेट medicine रखना ज़रूरी है। Ulti के लिए जो कॉमनली medicine जो हर डॉक्टर देता है वो होता है Ondencetron. Ondencetron के अंदर आपको सिरप भी मिल जाएंगी जो आप छः महीने से तो डेढ़ साल तक, तीन साल से या पाँच साल के बच्चे को भी दे सकते हैं। Ondencetron सिरप जो है मार्केट में Ondem नाम से आती है, ये एमसेट नाम से भी आती है, ये vomikind जो है मैनकाइंड कंपनी की वो नाम vomikind नाम से भी जो है उसकी सिरप या टैबलेट मेडिकल पे आपको आसानी से मिल जाएंगी। अगर आपका बच्चा छः महीने से तो डेढ़ साल तक के है तो आप उसे ढाई मिली दवा दीजिए, two point five M L दीजिए। अगर आपका बच्चा उससे बड़ा है तो आप पाँच एम एल दे सकते हैं। बड़ों में जो है ये फोर एम जी की गोली आती है, Ondem फोर एम जी और vomikind फोर एम जी। आप ये गोली जो है माउथ डिजोल्विंग रहती है, बहुत ज़्यादा अगर Vomiting भी हो रही है, बहुत ज़्यादा उल्टियाँ भी अगर हो रहे हैं तो सिर्फ आपको ज़बान पर ये गोली रखना है, इससे आपको जो है तो तुरंत में आराम मिल जाएगा। तीसरी जो इमरजेंसी आती है वो होती है Pet dard की। पेट में दर्द जो है इसके लिए सबसे मशहूर जो दवा है वो Paracetamol, उसके प्लस में डाइसाइक्लोमिन जो कंटेंट होता है उसके medicine आती है। Cyclopam जो है आपने नाम सुना होगा, सबसे ज़्यादा मशहूर गोली है Pet dard की। ये गोली जो है आप घर पे रख सकते हैं। इसमें ड्रॉप भी आता है Cyclopam नाम से, सिरप आती है Cyclopam नाम से और इसमें टैबलेट भी आती है। Pet dard के लिए छः महीने से कम बच्चों को जनरली Cyclopam नहीं देना चाहिए। आपको जो है छः महीने से तो एक साल के बच्चों को आप उम्र के हिसाब से पाँच से दस बूंद तक दे सकते हैं। अगर आपका घर पे अगर डेढ़ साल से ज़्यादा उम्र का बच्चा है तो आप Cyclopam सिरप भी रख सकते हैं। अगर डेढ़ साल तक के अगर बच्चा है तो ढाई मिली देना है, two point five M L देना है। उससे अगर बड़ा बच्चा रहा तो आप पाँच एम एल Cyclopam उसको दे सकते हैं इमरजेंसी के अंदर। उसके बाद में चौथी जो इमरजेंसी ज़्यादातर देखने में मिलती है वो है बच्चों के अंदर, वो है दर्द के लिए।
तो वैसे दर्द के पेन किलर जो दवा है वो ज़्यादा इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, लेकिन फिर भी एक सेफ़ ड्रग जो है Ibuprofen प्लस Paracetamol नाम से जो दवा आती है, जिसमें कॉमनली मार्केट में Ibugesic plus, Flexon ये नाम से जो है, या फिर अल्केम का जो है फेंसेटा प्लस, ये जो दवाइयाँ है आपको हर मेडिकल पर मिल जाएंगी। ये जो दवाई रखने का एक फ़ायदा ये भी है कि अगर बहुत ज़्यादा तेज़ Bukhar रहता है, अगर Paracetamol से अगर Bukhar कंट्रोल नहीं होता है तो भी आप Ibugesic plus या फिर Flexon सिरप आप दे सकते हैं। और ये बच्चों को दर्द के लिए भी दवा काम में आती है। अक्सर रात में बच्चों की Emergency के अंदर कभी दांत में दर्द शुरू हो जाता है बहुत ज़्यादा, या कान के दर्द की भी प्रॉब्लम रात में बहुत सारे बच्चों को जो है होती है। तो ऐसे वक्त में आप Ibuprofen जो है प्लस Paracetamol कम्बिनेशन बच्चों को दे सकते हैं। इसके जो डोजेज़ होते हैं वो अगर आपका बच्चा अगर सात महीने से अगर डेढ़ साल तक के है तो आप ढाई मिली से साढ़े तीन मिली दीजिए। अगर डेढ़ साल से अगर बच्चा ज़्यादा है उम्र का है तो आप पाँच एम एल भी दे सकते हैं। तो आप आप जो है Ibuprofen प्लस Paracetamol सिरप ये भी आप घर पर रख सकते हैं। इसके बाद में जो Emergency आती है वो होती है Allergy की। कई बार सर्दी के दिनों में, बारिश के दिनों में अचानक से खुजली शुरू हो सकती है, बच्चों को भी हो सकती है, बड़ों को भी हो सकती है। और इसके लिए अगर आपको रखना है medicine तो कॉमनली medicine एक Avil रख सकते हैं आप, Avil टैबलेट, और एक Cetrizine नाम से आती है। Cetrizine के अंदर आपको सिरप भी मिल जाएंगे, सिरप Cetrizine ये बहुत सारे मार्केट नेम से आती है, Alerid नाम से आती है, सेट्रिज नाम से आती है, या कोई भी कंपनी का आप जो है मेडिकल से Cetrizine सिरप रख सकते हैं। ये भी बच्चों को जो है अगर बच्चा छः महीने के ऊपर अगर है डेढ़ साल तक के तो आप डेढ़ मिली से ढाई मिली दे सकते हैं। उसके बाद में आपको पाँच मिली भी, डेढ़ साल के ऊपर आप पाँच मिली भी दवा Cetrizine की दे सकते हैं। उसके बाद में जो कॉमनली जो हमको अगर घर पे रखने की जो दवा जो ज़रूरत पड़ती है वो है पेन किलर की। दोस्तों पेन किलर बताने से पहले एक बार बता दूं कि पेन किलर ज़्यादा इस्तेमाल करना ये किडनी के लिए धोखा है। तो पेन किलर आप बहुत ही कॉशियसली, बहुत ही Emergency में ही इस्तेमाल आपको करना है। पेन किलर में बहुत सारे ड्रग आते हैं, डाइक्लोफेनाक आता है, निमुसलाइड आता है, या फिर बहुत सारे रेंज पेन किलर के अंदर है, एसिक्लोफेनेक आता है। कॉमनली आप घर पे जो रख सकते हैं सेफली ड्रग है एसिक्लोफेनेक और Paracetamol, जो मार्केट में जेरोडोल पी नाम से आती है, एसिनेक पी नाम से आती है, बहुत सारे कंपनी के आपको जो है मेडिकल पे जो एसिक्लोफेनेक और Paracetamol कम्बिनेशन मिल जाएंगे। आप इसमें से कोई भी जो है एक कम्बिनेशन जो है घर पे लाकर रख सकते हैं। आपको अगर Emergency में बहुत ज़्यादा सर में दर्द हो रहा हो, बहुत ज़्यादा अगर कुछ भी कहीं पर भी अगर आपको दर्द हो रहा हो तो Emergency में आप ये पेन किलर ले सकते हैं। लेकिन फिर एक बार बता दूँ, ज़्यादा पेन किलर लेना ये किडनी के लिए धोखा है।
उसके बाद में जो कॉमनली Emergency बच्चों में आता है छः महीने से कम बच्चों को, वो है ग्रैपिंग पेन, पेट में दर्द या चिड़चिड़पना। तो ऐसे वक्त में मैंने जैसा बताया कि Cyclopam आप छः महीने से कम बच्चों को ना दें, तो छः महीने से कम बच्चों के लिए आप जो है जो है डिल आइल वगैरह जो कम्बिनेशन आते हैं उसके अंदर कोलिकेट नाम से एक ड्रॉप आता है, गैस्ट्रिका नाम से ड्रॉप आता है, कोलिजा नाम से ड्रॉप आता है या नियोपेप्टिन नाम से एक जो ड्रग आता है, ड्रॉप आता है। इन चारों पाँचों में से कोई भी ड्रॉप आप जो है घर पे रखिए और Emergency में आप अपने बच्चों को वो ड्रॉप इस्तेमाल कर सकते हैं Pet dard के लिए। इसके बाद जो Emergency जो आती है जनरली वो होता है एसिडिटी का। कई बार आ, कुछ स्पाइसी खाने में आ गया या किसी वजह से कुछ एग्जर्शन या खाने का टाइमिंग बदल गया तो बहुत सारे लोगों को एसिडिटी का प्रॉब्लम आता है और अक्सर एसिडिटी रात में ज़्यादा सताती है जब आपके पास डॉक्टर अवेलेबल ना हो। तो ऐसे वक्त में आप एसिडिटी की भी एक गोली घर पर रख सकते हैं, चाहे वो रेनिटिडिन हो जो जिनटेक या रेंटेक नाम से मार्केट में आती है, रेबिप्राजोल ट्वेंटी एम जी आप रख सकते हैं जो सायरा ट्वेंटी नाम से या रेबलेट नाम से या फिर पेप्सिया ट्वेंटी, रेबिप्राजोल ट्वेंटी, बहुत सारे जो है मेडिकल में आपको बहुत सारे कम्बिनेशन मिल जाएंगे। उसके अलावा जो है आप ओमेप्राजोल ओमेस ट्वेंटी ले सकते हैं या पेन पर पेंटाप्राजोल पेन फोर्टी ले सकते हैं। लेकिन ये भी ध्यान रखिए बहुत ज़्यादा पीपीआई यानी जो है प्रोटॉन पंप इनहिबिटर जिसे कहता है, रेबिप्राजोल, ओमेप्राजोल, पेंटाप्राजोल, ये भी लगातार इस्तेमाल करना ये जो है किडनी के लिए नुकसानदेह है। तो आपको ये भी लगातार इस्तेमाल नहीं करना है। एसिडिटी के लिए हम लोग सेपरेट वीडियो लाने वाले हैं, आप उसे ज़रूर देखना। लेकिन फ़िलहाल में Emergency के अंदर आप एसिडिटी की कोई भी एक टैबलेट रख सकते हैं, लेकिन आप इसे रेगुलर इस्तेमाल ना करें। दूसरी चीज़ और कौन सी Emergency हमको लग सकती है। इसके अलावा क्या होता है कि कई बार जो बहुत सारे लोगों का अलग अलग प्रॉब्लम होती है, जैसे स्टोन, अगर कोई पथरी का पेशेंट है तो आपको उसके लिए डॉक्टर से एक आधी पेन किलर लेके रखना है। बहुत सारे लोगों जो है जिनको माइग्रेन का प्रॉब्लम है, सीवियर हेडेक जो होता है, तो उसके लिए भी आपको आपके डॉक्टर से आप अपनी दवाई रख सकते हैं। उसके अलावा एक जो Emergency जो ड्रग है Sorbitrate फाइव एम जी जो आता है, अगर आपके घर में बीपी का पेशेंट है, हार्ट का पेशेंट है, तो आपको Sorbitrate फाइव एम जी भी आपके पास में Emergency में रखना है, क्योंकि Emergency में खासकर अभी सर्दी के दिनों में हार्ट अटैक के पेशेंट बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तो ऐसे वक्त में आपको आपके डॉक्टर के सलाह अनुसार जीभ के नीचे वो गोली रखना पड़ता है। अगर खुदा ना खास्ता कभी-कभी ऐसी Emergency आ जाए, बहुत ज़्यादा छाती में दर्द होने लगे बीपी वाले पेशेंट को, हार्ट वाले पेशेंट को, तो ऐसे वक्त में आप Emergency में Sorbitrate फाइव एम जी जो है वो अपने घर पे ज़रूर रखें। इसके अलावा मैं आपको दो आयुर्वेदिक दवाइयाँ रिकमेंडेड करूँगा जो आपके घर पे हमेशा होना चाहिए। एक है अविपत्तिकर चूर्ण करके एक आता है, ये एसिडिटी के लिए बहुत अच्छी दवा है। जैसा मैंने बताया कि आप प्रोटोन पंप इनहिबिटर जो है रेबिप्राजोल वगैरह आप रेगुलर इस्तेमाल ना करें, उसकी जगह पे आप अविपत्तिकर चूर्ण जो है ये इस्तेमाल कर सकते हैं। ये आपको डबल काम देगा। अगर आप खाने के पहले अगर लेते हैं पंद्रह बीस मिनट पहले तो आपके एसिडिटी को भी कम करेगा। या अगर आपको कब्ज़ की शिकायत है, अगर आपके मोशन साफ़ नहीं हो रहे, लेटरिन साफ़ नहीं हो रही है, तो आप जो है एक चम्मच इसे खाना खाने के बाद लीजिए। ये उसको कब्ज़ की शिकायत को भी अविपत्तिकर चूर्ण बहुत अच्छी medicine के तौर पे काम करती है। इसके अलावा एक हिमालय कंपनी की गैसेक्स टैबलेट आती है, जो गैसेस के लिए, एसिडिटी के लिए, पेट की फूलन के लिए बहुत अच्छी गोली है। कई बार ऐसा होता है कि हम लोग कहीं दावत में चले गए, नॉर्मल से ज़्यादा खाने में आ गया या घर पे मेहमान आ गए या किसी वजह से कभी कभी खाने में का टाइमिंग बदल गया या कुछ ज़्यादा कम ज़्यादा खाने में आ गया तो गैसेस वगैरह का प्रॉब्लम जो होता है तो ये भी रात में बहुत ज़्यादा तकलीफ़ देता है। कई बार रात में हमको यानी सभी डॉक्टर्स को जो है रात में जो है जो गैसेस के लिए, पेट दर्द के लिए, बेचैनी के लिए पेशेंट डिस्टर्ब करते हैं, तो ऐसे वक्त में आप ये गैसेक्स टैबलेट खाना खाने के बाद में दो टैबलेट आप ले सकते हैं। इससे भी जो है बहुत ही जल्दी और बहुत ही अच्छा जो है इससे आराम हो जाता है। दोस्तों हमने जो रेगुलर इस्तेमाल में होने वाली रेगुलर इमरजेंसीज में आने वाली medicine के बारे में आज वीडियो में बताया है। डोजेज़ के बारे में, खासकर बच्चों के डोजेज़ के बारे में आपको बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है। अगर आपको डोजेज़ में कुछ भी कन्फ्यूजन है तो हमारा व्हाट्सअप नंबर है, आप हमें ज़रूर कांटेक्ट कीजिए। आपके बच्चे की उम्र और अंदाज़न जो बच्चे का वज़न है उसके बारे में आप हमें बताइए और हम आपको आप जो बच्चे के लिए जो है डोजेज़ हम आपको व्हाट्सएप पे रिकमेंडेड करेंगे। एक इमरजेंसी जो मैं भूल गया हूँ वो है अक्सर बच्चों को लेटरिन का भी जो है इमरजेंसी हो जाती है, लेट बड़ों को भी हो सकती है जो है Loose motion लगना अचानक से। तो इसके बारे में भी मैं बता दूं कि एंटीबायोटिक हम लोग देते हैं, डॉक्टर्स देते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे एंटीबायोटिक रिकमेंडेड नहीं करूँगा क्योंकि एंटीबायोटिक जो है बहुत सारी चीज़ों को देखकर देना पड़ता है। कई बार वायरल Diarrhoea में एंटीबायोटिक का कोई रोल भी नहीं रहता है। लेकिन आप जो है घर पर ORS जो है ओरल रिहाइड्रेशन सोल्यूशन जो है ORS जो वेलेट नाम से मिलता है मार्केट में, Electral नाम से मिलता है, एनर्जल नाम से मिलता है, तो आप जो है ORS का पैकेट घर पे हमेशा रखिए। Ulti होने पर, दस्त होने पर जो बच्चों में कमज़ोरी या बड़ों में जो कमज़ोरी आ जाती है, जो डिहाइड्रेशन होता है, उसके लिए ORS solution जो है हर घर पे रखना ज़रूरी है। इसके अलावा आप जो Prebiotic प्रोबायोटिक जो सैचेट आते हैं, जो Sprolac नाम से कॉमनली हर मेडिकल में मिल जाता है, वो आप रखिए घर पे। अगर बच्चे छः महीने से कम बचे, छोटा बच्चा है तो आप Sprolac आधा आधा सैचेट दो टाइम दीजिए। बड़ा अगर बच्चा है तो Sprolac जो है एक एक सैचेट दो टाइम दीजिए। Sprolac के बड़ों के लिए टैबलेट भी आती है, तो अगर आपको Loose motion है, दस्त है, तो Emergency में आप Sprolac टैबलेट ले सकते हैं। ये बहुत ही सेफ ड्रग है, बहुत ही मतलब इसी का इसका कोई साइड इफ़ेक्ट या कोई नुकसान नहीं है। इसके अलावा दोस्तों medicine के अलावा कुछ चीज़ें घर पे Emergency में रखना ज़रूरी है, वो है बे, बेटाडीन या डेटॉल जो है, कभी Emergency में किसी चोट लग जाए या कुछ ज़ख़म लग जाए तो बेटाडीन आप रख सकते हैं, एक कॉटन आप रख सकते हैं, बैंडेज आपको रखना ज़रूरी है ताकि Emergency में आप ड्रेसिंग कर सके। एक जो कॉमनली छोटा बैंडेज जो आता है, अगर नॉर्मल ज़ख़म है तो आप बैंडेड का इस्तेमाल कीजिए। एक और एक चीज़ आती है आई एप्लीकेप, जिसे हमारे इधर निमोली टिप कहा जाता है, जो हम आँखों में इस्तेमाल करते हैं, वो भी आप घर पर रखिए। छोटे मोटे ज़ख्मों के लिए वो एक एंटीबायोटिक जो है, उसमें क्लोरामफेनिकॉल जो एंटीबायोटिक होता है वो ज़ख़म सुखाने के लिए बहुत ही अच्छा medicine है। महंगे ट्यूब रखने के बजाय आप आई एप्लीकेप घर पे रखिए। नॉर्मल खरोच हो गई, नॉर्मल ज़ख़म हो गई या नॉर्मल कुछ इन्फेक्शन है, फोड़ा फुंसी है, आप जो है उस पर निमोली टिप लगाइए। ये बहुत अच्छा एंटीबायोटिक है और इसके अंदर जो है बहुत ही अच्छे गुणधर्म है और ये जो है जल्दी यानी ज़ख़म को आपको भराने में मदद करेगा। इसके अलावा आप जो है आज के इस दौर के हिसाब से थर्मामीटर आज Har ghar me rakhna ज़रूरी है, नेबुलाइज़र आप रख सकते हैं, या इसके अलावा बहुत सारी चीज़ें जो आपको ऐसा लगता है कि घर पे होना चाहिए, जैसे डायबिटिक जो पेशेंट है उन वो लोग ग्लूकोमीटर अपने पास में रख सकते हैं। तो इसके अलावा भी बहुत सारे जो है यानी ज़रूरत के हिसाब से आप जो है अपने First aid box के अंदर चीज़ें रख सकते हैं। दोस्तों इसके अलावा अगर आपकी कुछ क्यूरीज होंगी First aid box के बारे में या कुछ इसके अलावा कुछ अगर आपको रेगुलर अगर कुछ ऐसे प्रॉब्लम जाते होंगे जो आपको मतलब कंटिन्यू, जैसे किसी को चक्कर आना या बहुत सारे ऐसे इमरजेंसीज हो सकते हैं, पर्सन टू पर्सन हर आदमी के अलग अलग प्रॉब्लम हो सकते हैं, तो आप हमें ज़रूर व्हाट्सअप कीजिए, हम आपकी ज़रूर मदद करने की कोशिश करेंगे। दोस्तों हमारे चैनल Dr Jibrail Washim पे हम हेल्थ रिलेटेड वीडियो लाते रहते हैं, तो आप ज़रूर इसे सब्सक्राइब कीजिए। अगर वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक ज़रूर कीजिए और अपने दोस्तों तक के शेयर ज़रूर कीजिए। बाय।